हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? मैं bhuwantaragi the law talks में फिर एक बार आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं eCSIN number की। रिसेंट में eCSIN जो गाइडलाइंस है 2019, उसके अंदर कुछ अमेंडमेंट की गई हैं, तो इसलिए इस वीडियो को बनाने का मेरा मकसद है कि इस गाइडलाइंस के अंदर क्या-क्या लिखा हुआ है और जो एम्प्लॉयमेंट में जो सीएस हैं उनके ऊपर ये एप्लीकेबल है और उनको क्या-क्या रिक्वायरमेंट रहती है, eCSIN number कब जनरेट करना होता है, अगर जनरेट नहीं किया तो क्या कॉन्सिक्वेंसेस हो सकती है। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि ये eCSIN जो गाइडलाइंस है इसको लागू करने का क्या ऑब्जेक्टिव है इंस्टीट्यूट का। इंस्टीट्यूट चाहता है identifying the members in the employment and facilitating maintenance of employment records of the member. तो ये एप्लीकेबल किस पे है ये देख लेते हैं। These guidelines come in force in 2019 में आ गए थे और जो अमेंडमेंट अभी रिसेंट में कुछ अमेंडमेंट्स हुई हैं वो 5 अगस्त 2022 से लागू है फ्रेंड्स। तो ये गाइडलाइंस एप्लीकेबल है to members entering into any employment irrespective of their designations, including engagement on contractual basis. अगर कोई पर्सन कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पर अगर काम कर रहा है या फिर retainership in nature of employment whether in India और आउटसाइड इंडिया, किसी भी तरीके से एज ए Company सेक्रेटरी का आप कर रहे हो, एज ए कंट्रैक्चुअल आप काम कर रहे हो, एज ए ऑफिसर, तो भी आपको eCSIN number generate करना है फ्रेंड्स। तो eCSIN number कैसे आप जनरेट कर सकते हो, इसके लिए स्टिमुलेट पर अलग से टैब बनाया हुआ है, eCSIN का अलग से वेबसाइट बनाई हुई है। अगर आपको इसका प्रोसेस देखना है तो आई बटन पे आप क्लिक करके मेरी वीडियो को देख सकते हैं, जिसमें मैंने प्रॉपर प्रोसेस बताया हुआ है कैसे आप eCSIN number generate कर सकते हैं फ्रेंड्स। इसके लिए कोई फीस नहीं लगती है। तो चलिए देख लेते हैं फ्रेंड्स कि ICSIN number कब जनरेट करना है। आप कंसेंट लेटर देते हैं या एक्सेप्टेंस लेटर देते हैं या फिर आपको डेट ऑफ अपॉइंटमेंट जो भी आपकी रहती है उस टाइम पर आपको eCSIN number generate करना है, और अगर आप कंसेंट लेटर दे रहे हैं तो उस पर आपको लिखना भी है। And on the date of relieving, मतलब जिस दिन आप छोड़ रहे हैं, रिजिग्नेशन लेटर, अ, दे रहे हैं कंपनी में, तो उस दिन भी आपको ये लेटर जो है, ये eCSIN number जो है आपको जनरेट करना पड़ेगा फ्रेंड्स। और provided that the eCSIN number generated not later than 30 days from the issuing of consent letter, मतलब 30 दिन के बाद आप नहीं कर सकते हो, विद इन 30 डेज आप कर सकते हो। रिलीविंग लेटर भी अगर आपने रिजाइन दे दिया तो विद इन 30 डेज भी आप eCSIN number generate कर सकते हो, मतलब 30 दिन का आपके पास टाइम रहता है। Further provided that in case change in employer pursuant to order of the NCLT और रीजनल डायरेक्टर आरडी की वजह से या एनसीएलटी की वजह से consequent to scheme of compromise arrangement amalgamation हुआ है, रिस्ट्रक्चरिंग हुई है, उस वजह से आपका एम्प्लॉयर चेंज हो रहा है, तो आप E C S I N at the rate I C S I dot E D U में मेल कर कर ये इन्फॉर्मेशन बता सकते हैं इंस्टीट्यूट को कि एम्प्लॉयर जो है चेंज हो गया है। कंसेंट लेटर का क्या मतलब है? कंसेंट लेटर का मतलब है रूल 8 और रूल एट ए के अंदर एज ए Company सेक्रेटरी जो आप अपॉइंट होते हो किसी कंपनी के अंदर, तो उसके लिए आपको एक कंसेंट लेटर देना होता है। In case of appointment other than the company secretary under regulation under section 203, मतलब आपका, अ, अपॉइंटमेंट 203 के अकॉर्डिंग नहीं हो रहा है, एज ए Company सेक्रेटरी नहीं हो रहा है, तो आप क्या देते हो, acceptance letter. Where no acceptance letter issued, तो आपका जो डेट ऑफ अपॉइंटमेंट होगा that shall be, uh, treated as a date of consent letter और एक्सेप्टेंस लेटर, ठीक है। And member can generate one ECSIN for one employer at the time of appointment and shall generate cessation of same only on the cessation of employment. मतलब एक मेंबर एक बार में एक ही एम्प्लॉयर के लिए ECSIN number generate कर सकता है, ठीक है। और अगर आपकी पोस्ट चेंज हो जाती है विद इन 15 डेज, आपको सच चेंज आपको क्या करना है, इंटीमेट करना है इंस्टीट्यूट के अंदर, आप उसको अपडेट कर सकते हैं ECSIN को। अगर आपकी प्लेस ऑफ पोस्टिंग चेंज हो जाती है तो भी आप मेल कर कर इंटीमेट कर सकते हो इंस्टीट्यूट को। सेकंड ECSIN number कब जनरेट होता है? एक Company सेक्रेटरी, एक कंपनी, होल्डिंग कंपनी और सब्सिडरी कंपनी का Company सेक्रेटरी बन सकता है। मतलब आप Company सेक्रेटरी हो होल्डिंग कंपनी के और सब्सिडरी कंपनी के भी बनने चाहते हो, तो पहले होल्डिंग कंपनी का Company सेक्रेटरी का ECSIN number generate कर लो। उसके बाद सेकंड के लिए आपको E C S N at the rate I C S I dot E D U में मेल करना है, ठीक है। And within 15 days of appointment in subsidiary company, 15 दिन के अंदर आपको वो मेल करना है विद द अपॉइंटमेंट लेटर और board resolution pass in subsidiary company. Subsidiary company के अंदर बोर्ड रेजोल्यूशन आपने पास किया होगा या भी आपको अपॉइंटमेंट लेटर मिला होगा तो वो आपको फाइल सबमिट कराना पड़ेगा, ठीक है। अगर member already appointed more than one subsidiary company, तो आपको स्पेसिफिक टाइम के अंदर आपको क्या करना पड़ेगा, अपने आप को रिमूव कराना पड़ेगा विद इन 3 मंथ्स, ठीक है। मतलब आप एक ही अदर सब्सिडरी कंपनी में हो सकते हो, एक से ज़्यादा सब्सिडरी कंपनीज में नहीं हो सकते हो। Quoting of ECSIN number मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि जब आप कंसेंट लेटर देते हो, एक्सेप्टेंस लेटर देते हो, वहाँ पे आपको कोट करना है और डी I R 12 में भी आपको फाइल करना है ECSIN number. कई मेंबर जो है डी I R 12 में नहीं मेंशन कर रहे हैं, ठीक है, तो डी I R 12 में आपको मेंशन करना है। हो सकता है आर ओ सी भी इस चीज़ के लिए नॉन कंप्लाइंस मान ले। चलिए आप बात कर लेते हैं कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ वायलेशन, मतलब आपने ECSIN number generate नहीं किया। अगर आपने जनरेट नहीं किया है तो guideline shall render a member liable for Liable for action under Company Secretaries Act 1980. Read with first and second schedule of the Company Secretaries Act 1980. और E C S I N shall be mandatorily required at the time of renewal of membership. जब आप मेंबरशिप फीस पे करते हो तो भी वहाँ पर E C S I N number का इन्फॉर्मेशन वो मांगता है। अगर आपने E C S I N number generate नहीं किया तो आपकी मेंबरशिप फीस पे नहीं हो पाएगी। और फ्रेंड्स, कंडोनेशन ऑफ डिले मतलब अगर I C S E C S I N number not generated then within three months आप uh, जो भी ये गाइडलाइंस आई हैं, रिवाइज गाइडलाइंस आई हैं, उसके आप जनरेट कर लो। मतलब अभी आप E C S I N number generate कर सकते हो विद इन थ्री मंथ्स। अगर आपने नहीं किया है तो आपका नॉन कंप्लाइंस माना जाएगा as per the Company Secretaries Act. तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही। आई होप ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए यूज़फुल रहेगी। आगे भी हम इसी तरह की वीडियोस के साथ मिलते रहेंगे। तब तक आप स्वस्थ रहे, सुरक्षित रहे। जय हिंद, बाय बाय।